Hi Friends, Soul Karma या फिर बोलू Spousal Karma इस कर्मा की बात मैं आज क्यों कर रही हूँ क्योंकि जितने लोग relationship manifest करने में लगे हुए हैं, अपनी अपनी शादिया manifest करने में लगे हुए हैं, उनके लिए बहुत important है ये जानना कि आप जो भी आपके partners हैं, जो भी आपका specific person हैं जिससे आप desperately श हमेशा हम जब कोई ऐसी चीज सुनते हैं कि ये married people के लिए हैं, तो उसमें interest लेना कम कर देते हैं, जो unmarried हैं उनको बता रही हूँ कि क्यों उन्हें लगता है कि अभी थो हमारी शादी नहीं हुई, लेकिन जो शादी के लिए बिल्कुल desperate हैं और techniques कर रहे हैं, उनको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपके wishes सिरफ शादी होके खतम नहीं हो जाती है, असली journey शादी के बार शुरू होती है और अगर आपको उससे पहले एक mindset रहे कि आपको करना क्या है या आपके जो partners हैं जिनको आप manifest करने में लगे हूए, उनके साथ आपको आगे कैसे रहना है, क्या करना है, बलकि ये काम क्योंकि आपने अपना जीवन साथ ही एक तरह से अभी चुन लिया है, आप उनके लिए ही कोशिश कर रहे हैं कि वो ही आपके husband बन जाए या wife बन जाए जो भी, तो अभी से ही आप इन सब चीजों को अपनी जिन्दगी में लागू करना शु जादी वहां पर पहुंच जाते हैं और पती-पत्नी बन जाते हैं, husband वाईव बन जाते हैं, एक दूसरे के जीवन साथ ही बन जाते हैं, तो आप एक दूसरे के पूरक बन जाते हैं, ठीक है, जैसे कहते हैं सिक्के के दो पहलू होते हैं, और एक के बिना दूसरा अधूरा है दूसरे के बिना अगर हम सोचे के सिक्का पूरा हो जाए तो नहीं होगा दोनों की जरूरत बराबर है वैसे ही आप दोनों हो जाते हैं आपके रिष्टे में जो सबसे जरूरी चीज है वो होनी चाहिए सब्र, सबसे पहली चीज सब्र फिर शांती और फिर जो रिष्टे की नीव होती है इमानदारी, ओनेस्टी, ठीक है, रेस्पेक्ट, प्यार वो तो है ही, उसके बिना तो रिष्टा होगी नहीं सकता, ठीक है, समझदारी और शेरिंग, एक दूसरे से बाते शेर करना, आज की लाइफ में चाहे पार्टनर्स हो, या फिर हजबन वाइफ हो, सबसे बड़ा इशू अगर कुछ है, तो वो, या कोई इशू अगर होता है, तो उसके पीछे का कारण यहीं है, कि हम शेर नहीं करते, अपने हजबन से, हजबन वाइफ से शेर नहीं करते अपनी बाते, वाइफ हजबन से बहुत डरते हैं, या फिर जिजगते हैं चीजों को शेर करने में उतने खुले नहीं हैं हम ओके येस शेरिंग में भी बहुत सारी चीजों को कई दफा रिष्टों को बरकरार रखने के लिए हमें डिपलमाटिक होना पड़ता है कई दफा चीजों को फिल्टर करके बतानी होती है जो ठीक भी है ठीक है लेकिन फिर भी बहुत सारी बातों को या बहुत मैं बोलूँगी डेलिकेट या बहुत ऐसी बातों को जो जरूरी है उसको छुपाना सही नहीं है तो वैसी अंडिस्टानिंग होनी चाहिए कि आप अपने पार्टनर से हर बाद शेर कर सकें ठीक है शेरिंग में ध्यान रखिए कभी भी नेगेटिव बातों को शेर मत कीजिए कोशिश कीजिए कि उसको भी आप मॉडिफाई करके एक तरीके से बताएं कि वो भी पॉजिटिव लगे उसमें अगर कोई कमी है कुछ है तो उसको खतम करने के पीछे काम किया जाए उसको अंडरस्टान किया जाए ये नहीं कि उसकी कम्यों की वज़ए से आप में कम्या निकालनी शुरू हो जाए तो इस चीज़ों का काम दूसरे सोल को उसकी डेस्टिनी तक पहुचाना होता है इसका ये मतलब नहीं है कि शादी हो गई और आपने एक लाइफ चुरू कर ली बस वहीं पे कर्मों का बंधन ऐसा हो जाता है कि जो एक सोल ने जितने कर्म किये हैं उसमें जहां पे भी कमिया हैं उन कमियों को दूसरा सोल पूरा करता है तब ही दो आत्माई एक हो जाती है ठीक है एक आत्मा बन जाती है क्यों बोलते हैं कि शादी के बाद दो आत्माई एक हो जाती है क्यों क्योंकि दोनों के कर्म साथ चलने लगते हैं एक की कमी को दूसरा पूरा करता है और इसी तरह से दोनों साथ चलते हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखिए और सबसे बड़ी चीज़ आप लोग अगर आपके partners, husbands या फिर आपके specific person आपको लगता है कि रिष्टे में बहुत desperate हैं, गुसा हो जाते हैं, जल्दी से समझते नहीं हैं तो ये समझदारी आप बरकरार रखिए, कई दफा होता है कि हम अपने patience को खतम कर देते हैं एकदम लगता है कि बस हद हो गई सेहन की, अब नहीं बरदाश होता, अब बस बहुत हो गया पर रिष्टो की यही सच्चाई है, कि एक line अगर मैं बोलू रिष्टो के लिए तो जो सहता है वो रहता है अब यहाँ पर सहने का मतलब यह नहीं है कि आप violence सह रहे हैं, आप मारपीट सह रहे हैं, मैं वहाँ तक नहीं जा रही हूँ सहने का मतलब सिर्फ सब्र का होता है, कई दफा हम खुद बहुत desperate हो जाते हैं, आच्छा, आज wish नहीं किया, आज बड़े wish नहीं किया मतलब कि अब तो पता नहीं क्या हो जाने वाला है घर में, तो यह जो सब्र होनी चाहिए ना, इंसान के मन में, शांती होनी चाहिए, कोई बात नहीं, सब ठीक है, आज नहीं किया, कल तो हम एक लंबी उमर अपने अपने पार्टनर्स के साथ जीने के लिए कोशिश में है, ठीक है, हम सब चाहते हैं कि हम अपने अपने पार्टनर्स के साथ, हजबन्स के साथ, वो जो कहते हैं ना, कि बूढ़े हो साथ में, तो वो एक लंबी उमर जीनी है हम लोगों को, तो नहीं कि आपने किसी का बुरा किया तो ही होते हैं, सिर्फ सोच लेने से, वो thought create कर लेने से भी effect होता है, और अब मैं ये जो चीज़ बता रही हूँ यहाँ पे, कार्मिक spousal, कि आप दोनों एक दूसरे के करमों को पूरक करने वाले हैं, आपको अपने partner को आगे बढ़ाना है उनके करमों को शुद करना है, ठीक करना है अगर कहीं कोई lacking है, आप दोनों के ही करम आगे जो आप से connected या आप से जो आगे पैदा होंगे, souls और energies जो आप से जोड़ेंगी, उनके करमों को भी effect करेगा, अगर आप दोनों honest रहेंगे, एक दूसरे से कोई बात चुपाएंग जिनके ऐसा लगता है कि अब बचा ही नहीं कुछ भी, पर फिर भी अगर उन दोनों husband wife से आप जाके पूछो, तो दोनों की मन में ये जरूर होगा, अगर उनके बच्चे हैं तो, कि हमारे बच्चों को इसकी परवरिश अच्छी हो, उनके संसकार अच्छे हो, वो अच्छ दूसरे के लिए trust रखेंगे, faithful रहेंगे, loyal रहेंगे, वफादार रहेंगे एक दूसरे के परती, तो आपकी सामने जो भी बच्चे हैं या आपके family के member, पूरा family का कार्मिक account बन जाता है एक, जो effect हो जाता है सिर्फ एक या दो बंदों से, और husband wife तो नीव होते हैं, ठीक है उनकी वज़ा से बहुत सारी चीज़ें हैं, उनकी वज़ा से एक पूरा परिवार बनता है, तो पूरे परिवार के जिम्मेदारी आप लोगों पे होगी, तो जो भी लोग यहाँ पे शादी के लिए desperate है, specific person है, शादी करना चाते हैं, अपने कर्मों को आज से सुधारना क्योंकि आपकी मनजिल तो शादी है, लेकिन सिरफ शादी तक नहीं रुकती, असली जर्नी अगर मैं बोलूं तो शादी के बार शुरू होगी, और वहाँ पे आपको अपने कर्मों को बहुत strong, positive रखना है, ताकि आपके मन में, अगर अभी तो आप लोगों की शादी नही सबको यही चाहिए, और यही होना भी चाहिए, कि बच्चे आदर करें, सम्मान करें, अच्छे हों, सच बोलें, सही रास्ते पे चलें, करम अच्छे करें, सबको यही चाहिए, तो आप जब तक अपनी नीव ऐसी मजबूत नहीं करोगे, तो आगे कैसे दोगे, simple, ठीक है, तो आपसे, आपका यह जो soul connection चुरू हो रहा है, spousal connection जो है, spousal करमा जो है, एक दूसरे के साथ अच्छा रहने का, partners में भी, आप specific person के साथ हैं, उनकी तरफ से कोई कमी है, तो उस कमी को आप एक चीज़ से, पहले तो सबसे पहला एक word अपने mind में रख लीजिए, relationship से related, ज relation हो, या फिर किसी का भी relation हो, relationship में सब्र सबसे जरूरी है, और ये सब्र ही हम लोगों में नहीं है, हम सब्र का दामन छोड़ चुके हैं, अगर हमने आज किसी के लिए अच्छा किया है, तो उसने पलट के thank you, क्यों नहीं बोला, उसने तुरंत ही हमारे लिए अच्छा क्यो होना शुरू हो जाता है, रिष्टे में वहीं दरार पढ़नी शुरू हो जाती है, अगर आप सब्र रखें, तो सब ठीक है, ठीक है, और दूसरी चीज, ignorance, कभी-कभी बहुत सारी चीजों को हमें ignore करना सीखना चाहिए, रिष्टों में ignorance भी बहुत जरूरी है, ठीक है, तो relationship, एक बहुत positive couple, जो एक पूरे family का निर्मान करेंगे, और उस family से समाज का निर्मान होता है, और फिर आगे सब कुछ, तो ये था spousal कर्मा के बारे में, specific person हो, या जो शादी के लिए बैठे हैं, उनको भी ध्यान रखना चाहिए, कि आप just person से जोड़ेंगे, उसके कर्मों आपको ही पूरा करना है, तो आप पहले भरे हुए होने चाहिए, आपका करम पहले उतना positive होना चाहिए, आप लोग अच्छे बनिये, positive सोचिए, और ये चार चीज़ें हमेशा ध्यान में रखिए, सब्र, शान्ती, इमांदारी, वफादारी, sharing, ठेक है, sharing बहुत जरूरी ह दोनों को सीखना होगा, धीरे-धीरे करके, एकदम से नहीं कि ये sharing words सुनके, बस सब कुछ धड़ा-धड़ बता दिया, नए, बहुत समझदारी से sharing होनी चाहिए, sharing ऐसी चीज़ है, कि आप हर चीज share भी नहीं कर सकते हो, और share करना भी है, तो दोनों चीज़े हैं, इसमें understanding इसके साथ-साथ हम कर्मों से related और भी बाते करेंगे, because karmic account ऐसी चीज़ है, कि अगर इसका पल्रा बहुत भारी है, तो फिर आपके सारे कोशिशें, सारी चीज़ें बहुत रुक-रुक के काम करती हैं, बहुत blockages create हो जाती हैं चीज़ों में, ठीक है, इसलिए कर्मों पे हम सीखने को जानने को मिले, इसी के साथ, thank you and yes, God bless you all, stay blessed and अपने कर्मा असको heal कीजिए, because आपकी destiny जो create कर सकती है, वो आप खुद और आपके कर्मा, दोनों, thank you.